हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियोज़ में हम डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के basic grammar के बारे में, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। ये वीडियो जो है आप लोगों के Class 5 से लेकर क्लास 8 तक के सभी छात्र और छात्राओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज हम इसका पार्ट 1 करने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले आप लोग देख पा रहे हैं आपके स्क्रीन पर है letter. Letter का हिंदी होता है अक्षर। क्या होता है? अक्षर होता है। अगर हम इसके डिफिनेशन में जाएं तो यहाँ पे कह रहा है कि letter वह सबसे छोटी इकाई होती है, यानी कि यूनिट होती है, जिसका प्रयोग कर हम कोई अंग्रेजी का शब्द लिखते हैं। यानी जैसे कि हमने एप्पल लिखा है, ए डबल पी एल ई, तो ये जो ए है, पी है, पी है, फिर एल है, फिर ई है, ये सब letter है और ये इसकी छोटी छोटी यूनिट है, यानी इकाई है। इन सबको आपस में जोड़कर हमने एक शब्द बना दिया एप्पल, और एप्पल का मतलब एक निकल कर आया सेब, ठीक है। इसी बात को यहाँ पर कह रहा है कि letter जो होता है वह सबसे छोटी इकाई है जिसका प्रयोग कर हम कोई अंग्रेजी शब्द लिखते हैं। ये तो हो गया हिंदी में। अगर इंग्लिश मीडियम वाले कोई छात्र छात्राएं हैं तो वो याद करेंगे, a letter is the smallest unit with the help of which we write an English word. यानी इंग्लिश वर्ड को लिखने के लिए जिसका हम उपयोग करते हैं, जिसके हम हेल्प लेते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? Letter कहते हैं। अब हम आगे पढ़ते हैं कि अंग्रेज़ी में 26 letter होते हैं, यानी कितने होते हैं? 26 होते हैं। इस ए बी सी डी जो है इसको आप अगर गिनिएगा तो ये 26 होंगे। कितने होंगे? 26 होंगे, चाहे वो बड़ा हो चाहे छोटा हो, सेम टू सेम होता है। तो ये 26 letter होते हैं। अंग्रेजी में कितने letter होते हैं? 26 letter होते हैं। इन्हें हम दो प्रकार से लिख पाते हैं। एक तो होता है हमारा कैपिटल letter, एक होता है हमारा स्मॉल letter. कैपिटल के मतलब होता है जब हम बड़े अक्षर में ए बी सी डी को लिखते हैं, और स्मॉल letter का मतलब होता है जब हम उसे छोटे अक्षर में ए बी सी डी को लिखते हैं, ठीक है। और दोनों में जो है लेटरों की संख्या कितनी होगी? 26। यानी आज के बाद से यदि आपसे कोई सवाल कर ले या कोई पूछ ले कि अंग्रेज़ी में कितने अक्षर होते हैं ए बी सी डी में, तो 26 अक्षर होते हैं, यानी 26 होते हैं। या आपसे पूछ ले कि अंग्रेज़ी में कितने letter होते हैं, तो 26 letter होते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो इसके बाद हमें पढ़ना होता है वॉवेल और कॉन्सोनेंट, ठीक है। तो वॉवेल एंड कॉन्सोनेंट यानी स्वर और व्यंजन। तो सबसे पहले जानते हैं कि वॉवेल होता क्या है। ए ई आई ओ यू को वॉवेल कहा जाता है। यानी आपके जो ए बी सी डी के अक्षर हैं 26, जितने 26 अक्षर है उसमें केवल और केवल 5 अक्षर ऐसे हैं जैसे ए ई आई ओ और यू, इसे ही हम लोग वॉवेल कहते हैं। अब बाकी सब जितने बच जाएंगे वो सब कॉन्सोनेंट कहलाएंगे, यानी कि ए ई आई ओ यू के अलावा बाकी letter को कॉन्सोनेंट्स कहा जाता है, ठीक है। अंग्रेजी वाले छात्र अंग्रेजी में यहाँ पे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। डब्लू और वाई को सेमी वॉवेल्स भी कहा जाता है। अब देखिए ए बी सी डी के अक्षर में ये नया है, आप लोग अभी तक वॉवेल और कॉन्सोनेंट पढ़ते थे, लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ सीखने को मिल रहा है कि W and Y semi vowel कहा जाता है। अगर आपसे कहा जाए कि निम्न में से कौन सेमी वॉवेल है तो W and Y semi vowel होगा, याद रखिएगा। ये सब, ये जब शब्द से शुरू में रहते हैं, ठीक है, ये जब शब्द के शुरू में रहते हैं तब कॉन्सोनेंट कहलाते हैं, जब ये शब्द के शुरू में नहीं रहते तब वॉवेल कहलाते हैं। ठीक है, समझ में आ गया। लाइन का मतलब कह रहा है कि जब डब्लू और वाई अगर शुरू में रहेगा, जैसे हमने वर्क लिखा डब्लू ओ आर के, तो ये डब्लू कहाँ है, शुरू में है, तो शुरू में रहने का मतलब है कि ये क्या हो जाएगा, कॉन्सोनेंट कहलाएगा। अगर शुरू में है तो कॉन्सोनेंट है, यानी वॉवेल नहीं है। अगर ये बीच में है या लास्ट में है तब वो वॉवेल कहलाएगा। ठीक है, सेमी वॉवेल हो जाता है। समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आपको अभी तक जो भी हमने आपको समझाया वो समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो जल्दी से एक वीडियो को लाइक कर देंगे। चैनल पे यदि पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। यदि आप जिस भी क्लास में पढ़ते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, वहाँ से आप लोगों को काफ़ी सारा अपडेट मिलता रहता है। तो मिलेंगे अपने अगले पार्ट में। Thank you.